गाइस, क्या आप भी बोर हो गए हैं अपने घर का पुराना डेकोरेशन देख के, इंटीरियर देख के? तो क्यों ना हम मिलके कुछ नया बनाएं और अपने घर को बहुत ही सुंदर तरीके से सजाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने लेने हैं popsicle stick, yes ice cream stick, popsicle stick और हमारा पुराना साथी फेविकॉल, जिसके साथ हमने पता नहीं कितना खेला है। मैंने तो बहुत खेला है बचपन में इसके साथ, आपके लिए खेला है या नहीं प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मैंने तो बहुत खेला भाई इसके साथ। इसे अपने स्किन में थोड़ा सा लगा करके फिर ड्राई होने के बाद स्किन पीलिंग की जो फील आती है ना, बहुत मज़ा आता है मुझे तो करने में। <laughs> और ये सेकंड पॉप्सिकल, नहीं खेलना नहीं है बाबा इसके साथ, इसको भी इसमें ही स्टिक करना है। हाँ, ऐसे हमने इसको स्टिक कर देना है। और वैसे आप सोच रहे हो कि इतना फ्रजाइल होता है ये अपना आइसक्रीम स्टिक, बट इसके साथ जब फेविकॉल जुड़ जाता है ना, बहुत अच्छा काम करता है, बहुत ही बढ़िया ग्लू बन के आता है। इसके बाद आपको ज़्यादा आर्टिस्टिक बनने की हमको इसमें मेहनत ज़रूरत नहीं लगने वाली है। बस आपको लेना है कलर और ब्रश को उसमें डिप करना है और फिर बस लिपाई पुताई लिपाई पुताई करते जाइए। कॉर्नर्स बिल्कुल मत छोड़िएगा, कॉर्नर्स बिल्कुल अच्छे से पैक करिएगा कलर से ताकि लुक अच्छा आए। और ये देखिए थोड़ा सूखने में टाइम लगेगा, आप चाहो तो उसे वैसे ही वहाँ पर छोड़ दें और या फ़ैन चला दें तो जल्दी सूख जाएगा। और ये देखिए हमारे फ्रेम अभी कितने सुंदर लगने लगे हैं, क्योंकि ये बिल्कुल कॉर्नर्स पे ब्लैक कलर अच्छे से गया ना, तो इसलिए इसका लुक बहुत ही फिनिश सा आता है, तो आ, देखने में बड़ा अच्छा लगता है ये। ये देखिए हमने पहले चार फ्रेम को लेना है और ऐसा सेट कर लेना है। इसके बाद ये देखिए हम यहाँ पे ग्लू लगा रहे हैं। जिस भी स्टिक में हम ग्लू लगा रहे हैं वो सारी एक बराबर है, एक अलाइनमेंट में है। आप देखिए सीधी वाली लाइन है, नीचे वाली नीचे वाली स्टिक जो है वो नहीं है। या बिल्कुल ध्यान रखिएगा जब भी आप बनाते हैं, अदरवाइज़ इसका बैलेंस थोड़ा बिगड़ सकता है। That's why आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ये देखिए बीच में हमने ग्लू चिपका करके बीच में एक और फ्रेम को लगा दिया, तो इससे हमारी जो पांच बॉक्सेस हैं वो रेडी हो गए हैं। यहाँ पे हम ट्रेल बनाते जाएंगे, हमने दो और ऐड किए और इसमें भी हम ग्लू लगाएंगे। आप चाहो तो फेविकोल यूज़ कर सकते हो, फेविकोल भी अच्छा काम करता है, बट फेविकोल से सूखने में टाइम लगता है और मुझे ये लाइव दिखाना था, that's why मैंने ग्लू गन यूज़ किया है। गाइस इसको बनाना तो आसान है ही, बट इसे बनाने में मज़ा ही बहुत आता है, क्योंकि ये बहुत जल्दी जल्दी बन के रेडी हो जाता है ना, तो एक होता है ना मज़ा बहुत आता है इसको बनाने में। और ये जो वॉल पे लग जाता है इतना सुंदर लगता है। गाइस पता जब ये मैंने बनाया और फिर इसकी फ़ोटो मैंने अपने हस्बैंड को शेयर करी, तो मैंने कुछ लिखा नहीं था, मैंने सिर्फ ऐसे ही फ़ोटो भेज दिया। तो उन्होंने लग, उनको लगा कि मैं मैंने अमेज़ॉन से कुछ मंगाया है और मैंने उसकी फ़ोटो सेंड करी है। फिर मैंने उनको बताया नहीं बाबा ये तो मैंने खुद से बनाया। तो वो बड़े इंप्रेस हुए, बोले हाँ ये तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, ये तो बिल्कुल ख़रीदा हुआ लग रहा है और बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो उन्होंने भी मुझे कॉम्प्लीमेंट किया। गाइस इसे ऊपर नीचे दाएँ बाएँ किधर से भी आप देखोगे बहुत ही अमेजिंग लगता है। Please give it a try और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ do like.